नेक्स्ट क्वेश्चन 2007 का सवाल है। Question says three point charges plus q minus two q and plus q are placed at point x equal to zero, y equal to a and z equal to zero, comma x equal to zero, y zero, z zero and x equal to a, y zero, z zero respectively. Uh, हमें बताना है कि the magnitude and direction of electric dipole moment vector of this charge assembly are, और अपने चार्ज चार ऑप्शन दे रखे हैं ना। बहुत सिंपल सवाल है, uh, पढ़ने में कॉम्प्लिकेटेड, देखने में कॉम्प्लिकेटेड, लंबा लग रहा है, बट सवाल कतई मुश्किल नहीं है। और डायपोल का बहुत ही बेसिक सवाल है। सो, अगर हम एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स अपने ऐसे बनाएं कि मान लीजिए आपका एक्स इधर है, वाई इधर है, तो हमारे जो तीन चार्जेस रखे हुए हैं वो तीन चार्जेस कुछ इस प्रकार हैं कि पहला चार्ज तो हमने रखा है x equal to zero, y equal to a और जेड इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि इस पॉइंट पे, तो ये आपका क्यू चार्ज यहाँ रखा है। और दूसरा चार्ज रखा है आपका ज़ीरो कॉमा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पे, तो माइनस टू क्यू चार्ज इधर है, और तीसरा चार्ज यहाँ पे रखा है विच इज़ आपका क्यू चार्ज। नाउ अब इस, इस असेंबली को देखेंगे या फिर इस कॉम्बिनेशन को देखेंगे तो हम यहाँ पे दो डायपोल कंसिडर कर सकते हैं। एक डायपोल यहाँ पे, Physics में हमें पता है डायपोल हमेशा माइनस क्यू चार्ज से प्लस क्यू चार्ज होता है, तो ये आपका एक डायपोल वन, इसको आप पी वन कह सकते हैं। दूसरा डायपोल आपका इस डायरेक्शन में पी टू बन जाएगा, ये आपका पी टू दूसरा डायपोल बन गया। ऑलराइट, अब हमें बताना है कि इनका नेट dipole moment कहाँ होएगा। बहुत ही सिंपल सवाल है। सो नेट dipole moment यहाँ पे इस डायरेक्शन में आएगा और ये आपका एंगल यहाँ पे थीटा होएगा। सो, दो dipole moment है, दोनों का आप dipole moment निकालेंगे तो P1 will be equal to जो आपका P1 वो हैगा वो यहाँ पे आपका कोऑर्डिनेट्स ये है a कॉमा ज़ीरो और यहाँ पे ज़ीरो कॉमा ए है। सो dipole moment इस वाले का P1 will be equal to Q A, dipole moment P two और ये आई कैप आएगा, dipole moment two Q two P two will be equal to Q A J cap. तो आपका पी नेट जो है अगर इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिखें so that will be equal to Q A, हमने कॉमन ले लिया I plus J cap. Now ये बात हमें वेक्टर से पता है कि आई प्लस जे अगर ये है, दोनों सेम सेम मैग्नीट्यूड के अगर वो आ गए तो ये थीटा एंगल आपका 45 डिग्री होएगा। और आपका नेट dipole moment अगर इसका वो निकालना है हमने पी नेट का magnitude, so that will be equal to under root two Q A और एंगल 45 आएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number A under root two Q A along the line joining points zero comma zero, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ए कॉमा ए, इसके अलोंग आपका dipole moment होएगा। So option number A would be the right choice.